कहते हैं अतड़ी का गोश्त गोश्त नहीं होता है और खुशामदी दोस्त दोस्त नहीं होता है। ये देख रहे हैं यूरोप, और यूरोप में यहाँ पर आपको दिखेगा इटली। वैसे आपको बता दें ये किसी का ननिहाल भी है। भारत में काफ़ी समय तक कुर्सी में बैठे रहने वाले गांधी परिवार का ननिहाल भी है ये देश। पर इस देश के साथ हमारे रिश्ते बहुत बिगड़ गए थे और बिगड़ने के वजह थे एक नहीं बल्कि दो दो वजह थे। इतना ज़्यादा बिगड़ गया था कि ये उछल कर चला गया था पाकिस्तान के तरफ और पाकिस्तान को भरपूर मदद करने लगा था। पाकिस्तान और China का जिगरी वाला दोस्त बन गया था। लेकिन अब ये देश भारत की शरण में है। इनकी पीएम आई हुई है और इनकी पीएम ने आखिर अपने भाषण में ऐसा क्या कह दिया कि PM Modi भी पास खड़े थे और मुस्कुरा उठे। खैर, जहां एक तरफ चीन और पाकिस्तान के दोस्त की ये हालत है, तो वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान ने कहा है कि भैया न्यूक्लियर बम हम खुद पे फोड़ लेंगे, खुद को उड़ा लेंगे। अब ये तो बड़ा अजीब सा वाक्या हो गया है। जानेंगे क्या कुछ चल रहा है जियोपॉलिटिक्स में, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। भारत में रायसीना डायलॉग हो रहा है और इस रायसीना डायलॉग में चीफ गेस्ट बनकर आई हैं इटली की प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी। जॉर्जिया मेलोनी के मुख्य स्पीकर के तौर पर शामिल होने पर दोनों देशों में ये माना जा रहा है कि बहुत अच्छे संबंध बढ़ेंगे और इसका असर भी देखने को मिला। जॉर्जिया मेलोनी ने जब अपना भाषण देना शुरू कर दिया तो उन्होंने कहा कुछ ऐसा कि पास खड़े PM Modi भी मुस्कुराने लगे। लेकिन जरा उससे पहले जानते हैं हमारा इटली के साथ इतिहास कैसा रहा है। इटली और भारत के बीच में सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था। इटली से भारत बहुत सारे हथियारों को खरीद रहा था और हथियार भी मज़े से इटली बेच रहा था, मुनाफा भी ठीक ठाक कमा रहा था। आखिर ननिहाल जो ठहरा। लेकिन फिर अचानक से अगस्ता वेस्टलैंड केस निकलकर सामने आता है। हथियारों की डील के बारे में पता चलता है कि यहाँ तो भरपूर भ्रष्टाचार हुआ है। यहाँ जो हथियार बेचे गए हैं इसमें खूब मुनाफा कमाया गया है और मुनाफा कमाने के लिए गलत तरीके भी इस्तेमाल किए गए हैं। यहाँ पर रिश्ते बिगड़े, भारत ने उन कंपनियों को ब्लैकलिस्ट करना शुरू कर दिया जिन कंपनियों के नाम आए इसमें। और हुआ क्या था, अगस्ता वेस्टलैंड एक VVIP chopper deal हुई थी 2013 में, जिसमें पता चला था कि खूब घूस मिला और उस घूस के बल पर इस कंपनी ने इस कॉन्ट्रैक्ट को हासिल किया। 2013 2014 में सरकार बदली और सरकार ने सारे मामले निकाल कर कच्चे चिट्ठे सामने कर दिए। कच्चे चिट्ठे सामने होते ही यहाँ से ब्लैकलिस्ट हो गया ये कंपनी। इसके बाद 2012 में एक और केस हुआ था, जिस केस ने भारत और इटली के बीच रिश्तों को बेहद खराब कर दिया था। और ये केस था भारतीय मछुआरों पर दो इटली के नेवी के लोगों ने गोली मारी थी और भारतीय मछुआरा मारा गया था इंडियन कोस्ट में 2012 में। इसको लेकर केस चला। हालांकि इटली ने इस केस को डिसमिस कर और ये दोनों मरीन बाहर हो गए, अब खुला होकर घूम रहे हैं। इटली और भारत के बीच रिश्ते जैसे खराब होने लगे, इटली ने मौका का फायदा देखा, बोला अच्छा ठीक है, मैं भारत को सीधा कर दूंगा, भारत के दुश्मनों से जाकर मिल लो, यहाँ पर China से दोस्ती कर लो। इटली ने China के साथ दोस्ती कर ली, फिर बचा खुचा रहा सहा कसर पाकिस्तान के साथ दोस्ती करके वहां पर चुकानी शुरू कर दी। पाकिस्तान के साथ डील होने लगी। पाकिस्तान के साथ इटली ने ठीक ठाक डील किया। अभी हाल में इटली ने पाकिस्तान को ऑफर दिया था कि आप S-800 ले लो। अब S-800 से आप ये मत समझ लेना कि रूस वाला S-400 है, वो नहीं है। ये छोटी छोटी पनडुब्बियां हैं, ये पनडुब्बियां बड़ी घातक पनडुब्बियां हैं। इसको लेकर पाकिस्तान और इटली के बीच में एक डिफेंस कोऑपरेशन बन रहा था, एक सहयोग बन रहा था। मतलब मामला सारा सेट कर लिया था इटली ने अपने हिसाब से। पर हुआ क्या, पाकिस्तान दिवालिया होने लगा, चीन वहां से पीछे हटने लगा। अब इटली को समझ में आया कि ये दो नावों की सवारी करने के चक्कर में वो बीच में पानी में गिर रहा है। समय रहते इटली ने सोचा ना भैया वापस से चलो और चलते हैं, भारत के कदमों में झुक जाते हैं, वरना इतिहास देखेंगे। इटली ने 762 मिलियन डॉलर का आर्म सेल किया था पाकिस्तान को 2018 में, बहुत ज़्यादा दिन पहले की। पर कहते हैं ना, जियोपॉलिटिक्स में न तो कोई दोस्त होता है और न ही कोई दुश्मन होता है। इटली पहुंच गया अब भारत के पास और भारत के साथ रिश्ते अच्छा करने लगा। जाहिर सी बात है, इस रिश्ते अच्छा करने में भारत इटली के सामने शर्त रख रहा है कि डिफेंस पैक्ट तो हम साइन कर सकते हैं तुम्हारे साथ, लेकिन तुम्हें पाकिस्तान को हथियार देना बंद करना होगा। वैसे आपको बता दें, अभी तो एकदम राजी खुशी तैयार हो जाएगा इटली, क्योंकि पाकिस्तान की स्थिति भी वैसी नहीं है। खैर, जहां ये सब कुछ हो रहा है तो इटली की प्रधानमंत्री आई, यहाँ पर इन्होंने भाषण देना शुरू किया और भाषण का ये एक पल है जिसमें देखेंगे आप कि बड़ा मुस्कुरा रहे हैं PM Modi. आखिर इन्होंने क्या बोला, तो इन्होंने ये बोला कि भारतीय प्रधानमंत्री दुनिया में बहुत ज़्यादा प्यारे हैं, यानी दुनिया भारतीय प्रधानमंत्री को बहुत ज़्यादा प्यार करती है। इस बात को सुनकर PM Modi भी मुस्कुराने लगे। आगे उन्होंने कहा कि PM Modi दुनिया भर के सभी नेताओं में सबसे प्यारे नेता हैं और ये आज साबित हो गया है कि वो एक प्रमुख नेता रहे हैं। हालांकि थोड़ा सा ये मक्खन वक्खन है, लेकिन जो भी है मुस्कुराने की एक वजह तो दे गया। खैर, भारत अब इटली के साथ कौन कौन से चीज़ों की MOU sign करता है ये तो समय पर पता चलेगा, पर अभी कहा जा रहा है स्टार्टअप ब्रिज, इसके अलावे इतिहास, विज्ञान, टेक्नोलॉजी, इनोवेशन, खेल, कई जगह पे MOU sign हो सकता है। पर चीन और पाकिस्तान का एक और दोस्त अब भारत के शरण में आता हुआ दिख रहा है। और बात करें उस पाकिस्तान की जिसको इतने सारे हथियार बेचे इटली ने, तो उसकी हालत ऐसी है कि वो अब खुद को ही एटम बम से उड़ाने वाली स्थिति में पहुंच गया है। दरअसल हाल फिलहाल में पाकिस्तान ने हर तरीके का तिकड़म भिड़ा लिया और देखा गया कि पाकिस्तान को कहीं से भी कोई फायदा नहीं हो रहा है। IMF ऐसी ऐसी शर्तें रख रहा है जिसे देखकर यही समझ में आ रहा है कि सचमुच IMF पैसे देने के मूड में है ही नहीं। और ऊपर से पाकिस्तान में आम जनता बहुत परेशान है। लोग तो अब ये कह रहे हैं कि भूख से छोटे छोटे बच्चे तक तड़प रहे हैं, खाने के लिए न तो पैसा है और न ही खाना है। कई परिवार ऐसे हैं जिन्हें दो वक्त की रोटी भी नसीब नहीं हो रही है और ज़्यादातर लोगों का यही हाल है पाकिस्तान के अंदर। इस बीच एक मौलाना ये भी कहते हुए सुनाई दिए थे कि एक हाथ में एटम बम ले लो और एक हाथ में मांगो पैसे, तो दुनिया झुककर पैसे देंगे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं और उल्टा न्यूक्लियर संस्थाएं, न्यूक्लियर बम वाली अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं उतर गई पाकिस्तान के अंदर। तो अब ये बात हो रही है कि कहीं ऐसा ना हो कि आतंकी आपस में ही लड़ भिड़ कर खुद ही खुद पर ही एटम बम चला लें और पूरा का पूरा पाकिस्तान तबाह हो जाए। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।